हेलो गाइस, तो आज हम बनाएंगे क्रिस्पी एंड फ्राई Momos. बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, वीडियो में एंड तक बने रहना। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे ले ली है पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, लहसुन, प्याज और कटी हुई गाजर। तो बस इतनी ही सब्जियाँ मैंने यहाँ पे ली है। अब इन सबको एक साथ हम मिक्स कर लेंगे एक बाउल में। इस तरीके से सारी सब्जियों को मिक्स कर लें, क्योंकि इनका हमें भी पानी निकालना है ना, इसलिए। तो सारी सब्जियाँ मिक्स हो गई हैं और अभी डाल देंगे हम इसमें नमक। नमक से ये सारी सब्जियाँ जल्दी से पानी छोड़ देंगी, इसलिए थोड़ा सा नमक डाल दिया है। और अभी इनको कर देते हैं मिक्स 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 और इसके दस मिनट के लिए साइड में हम इसको रख देंगे, जिसके ही सारा एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। अभी लगा लेते हैं हम मैदा का डो। तो मैंने यहाँ डेढ़ कप मैदा लिया है। आप मैदा की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। अब इसमें डाल दिया है मैंने स्वाद अनुसार नमक और अभी डाल देंगे इसमें दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल। अब इसको अच्छे से मिक्स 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 करेंगे इस तरीके से। दो मिनट में ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो ऐसे ऐसे मुट्ठी में बंद करेंगे ना तो एकदम लड्डू की तरह बन जाएगा ऐसे। तो ये परफेक्ट है। अभी इसका हम डो लगा लेते हैं। ज़्यादा सख्त हमको डो नहीं लगाना है, एकदम मीडियम लगाना है। ज़्यादा नरम भी नहीं लगाना है और ज़्यादा टाइट भी नहीं लगाना है। तो इस तरीके से इसका डो बना लेंगे। तो ये मैंने डो लगा लिया। अब इसको अच्छे से हम गूँथेंगे। तो अब इसको मैंने प्लेटफॉर्म पे निकाल लिया है। प्लेटफॉर्म पे भी अच्छे से हम पाँच से सात मिनट के लिए इसको गूँथेंगे, जिससे एक अच्छी अच्छा लचीलापन इसके अंदर आ जाएगा। तो अभी हमारा आटा है परफेक्ट रेडी। तो इसको हम ढककर दस मिनट के लिए रख देते हैं। तब तक हम अपनी सब्जियों को कर लेते हैं फ्राई। तो हमारी सब्जियां भी यहाँ पानी छोड़ दिया है। सबसे पहले इसका पानी हम अलग कर लेंगे और सारी सब्जियां अलग कर लेंगे। तो इस तरीके से दबाते हुए मैंने इनका एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे, सारा पानी। तो देख रहे हो ना गाइस, तो सारा पानी इसी तरीके से आप निकाल लेंगे। और इसी तरह से वेज steam momos भी इसी तरह से बनते हैं सेम। तो ये भी एक्स्ट्रा हमने पानी निकाल लिया है। अभी हमने डाला है ऑयल। ऑयल में हमने डाल दिया है लहसुन। लहसुन को अच्छा से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद हम डाल देंगे अपनी सारी सब्जियां। तो गाइज़ आज के टाइम पे Momos हर किसी को पसंद होते हैं और जो घर के बनाए Momos मिल जाएं तो बात ही क्या है। तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना। तो सारी सब्जियों को हम मिक्स कर देंगे इस तरीके से। इसको हम चलाते जाएंगे और इसको मिक्स कर देंगे। अभी डाल देंगे हम नमक। नमक हमने पहले भी डाला है, तो आप अपने हिसाब से नमक कम ज़्यादा कर सकते हो। और डालेंगे हम काली मिर्च का पाउडर। आप इस स्टेज पे इसमें सोया सॉस भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मैंने एकदम सिंपल तरीके से बनाया इसलिए मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है, सिर्फ काली मिर्च और नमक ऐड किया है। अभी हमारा रेडी है। अभी हम बनाएंगे Momos. तो ये आटा एकदम हमारा परफेक्ट है। देख रहे हो ना इस कितना सॉफ्ट आटा हमारा लग के रेडी हो गया है। तो बस इसी तरीके से हमको छोटी छोटी लोइयाँ इसमें से तोड़ ले लिए।
इस तरीके से। अभी इसको हम बेल लेंगे और momos का आकार दे देंगे। ज़्यादा momos के मुझे डिज़ाइन नहीं आते हैं, एक दो momos की डिज़ाइन मुझे आते हैं, उसी का मैं आपको बना के दिखा दूँगी। तो इस तरीके से मैं इसकी पूरियाँ बेल लूँगी अच्छे से। तो इसी तरीके से मैंने दस पूरियाँ बेल ली हैं और इनमें हम डालेंगे अपनी फिलिंग। तो मैंने सारी सब्जियों वाली जो फिलिंग थी ना, इस पर है ना छोटे एक एक चम्मच करके डाल दिया है। तो अभी हम इसको ऐसे एक साइड से पकड़ के ऐसे घुमाते जाएंगे, गुजिया में जैसे हम घुमाते हैं ना, तो ऐसे ही इसको हम चारों साइड से घुमाते जाएंगे और एंड में इसको नॉक कर देंगे। तो इस तरीके से घुमाते जाएंगे, जैसे कचौड़ी के लिए हम आटे में हम लगाते हैं ना, उसी तरीके से इसको हम ऐसे घुमाते जाएंगे और एक साइड से दबाते जाएंगे। तो ये अब इसको हम साइड से गोल से ऐसे कर देंगे। तो हमारा momos एक डिज़ाइन का momos हो गया है रेडी। अभी मैं आपको एक और डिज़ाइन का momos बना के बताती हूँ। तो गाइस बहुत ही यमी और बहुत ही टेस्टी बनते हैं, एक बार घर पर ट्राई ज़रूर करना और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो इसको हम एक साइड से दबाते जाएंगे, इसको हमको पूरा नहीं दबाना, सिर्फ हाफ साइड इसकी दबानी है और फिर इसकी फिलिंग को थोड़ा नीचे करके जो हाफ साइड दबाई थी उसको एक साइड से मिला देंगे इस तरीके से। तो हमारी दूसरी डिज़ाइन भी momos की रेडी है। तो इसी तरीके से हम सारे momos रेडी कर लेंगे। तो सारे momos हो गए हैं रेडी। अभी हम इनको स्टीम करते हैं। तो मैंने यहाँ, मेरे पास स्टीमर नहीं है, मैंने जुगाड़ किया है। मैंने एक भगोने के ऊपर इसको हमने चलने को लगा लिया है और उसको ढक के हम इसको 10 मिनट के लिए स्टीम होने के लिए रख देंगे। हम इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे, हम इसको 60 से 70 परसेंट ही पकाएंगे क्योंकि हम इनको फ्राई करेंगे। अगर आपको steam momos पसंद है तो इनको 15 मिनट के समथिंग इसको स्टीम होने देना। अभी ये 60% पक चुके हैं तो अब इनको हम करेंगे फ्राई। तो मैंने यहाँ रिफाइंड ऑयल ले लिया और उनको हम एक एक करके सारे डाल देंगे। इस तरीके से डालते जाएंगे और इनको पलटते करते हम इनको गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। तो गाइज़ मैंने फर्स्ट टाइम फ्राई momos खाए थे, मुझे बहुत अच्छे लगे। वैसे मेरे फेवरेट steam momos हैं, लेकिन ये काफ़ी हद तक बहुत यमी लगते हैं। तो हमारे ये steam momos sorry fried momos बन के हो गए हैं रेडी। अभी इनको हम निकाल लेंगे और सर्व करेंगे। तो कितने क्रिस्पी और कितने यम्मी दिख रहे हैं गाइस, बहुत ही टेस्टी बने थे। अगर आपको चटनी की रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट ज़रूर बताना, मैं आपके लिए momos की लाल वाली चटनी की रेसिपी लेकर आऊँगी, आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो अभी हम आपको एक momos तोड़ के बताते हैं कितने क्रिस्पी हैं। देखो गाइस कितनी अच्छी आवाज़ आ रही है ना, एकदम क्रिस्पी और इतने ही टेस्टी हैं। तो आप इनको ज़रूर एक बार रेसिपी को ट्राई करना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching. Radhe Radhe, take care guys.